बहर में दूर से पानी लाने को मजबूर ग्रामिर, समस्या के चलते परिशान ग्रामिरवाची मंत्रियों को समस्याओं को लेकर सौपा गया पर देवास में विकास कारियों की समिक्षा को लेकर बैठा का अध्यक्षन सुननी समस्या है अधिकारी को दिये दिशान इट्देच उजयन के महाकाल मंदिर में चोर और जेब कत्रे सक्रिये लोगों को हो रही काफी परिश्वानी एक चोर को किया गया काभू पुलिस कर रही मामले की पुष्टाज नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंकेता पाल बोडिंग के शुरुआत करते हैं बाला घार जुले के ग्राम सीजोरा में आपको बता लेकी पिछले कई दिनों से पानी की समस्या के चलते ग्रामिलों को परिशानी का सामना करना पड़ रहा पानी की समस्या के चलते ग्रामिलों दूर से पानी लाने को मजबूर हैं ग्रामिलों के माने तो गाउग में हर घर जल योजना के तहट में पानी टंकी तो बना दी गई है साथी हर घर पर नल कनेक्शन भी कर दिया गया लेकिन कभी चालू ही नहीं हुआ आपको बतादे कि ग्रामिरों ने बताया कि उनके गाव में पिछले कई सालों से पीने की पानी की समस्या चली आ रही है पानी की समस्या के चलते कई बार अधिकारियों से लेकर नेताओं और मंत्यों को अपनी समस्याओं से अबगत कराते हुए ग्यापन भी दे चुके हैं लेकिन आज सक समस्या का हल नहीं हुआ है आपको बता दे कि पूरा मामला बहर का है जहां उसे आपको बता दे कि दूर से पानी लाने को ग्रामिर जो हैं वो काफी मजबूर है क्योंकि समस्या के चलते काफी उन्हें परिशानियों को भी सामना करना पड़ता है पानी की समस्य के चलते ग्रामुलों दूर दूर से अपने पानी लाने को काफी मजबूर हो चुके हैं ग्रामुलों के माने तो गाव में हर घर नल योजना के तहत में पानी तंकी तो बना दी गई है और साथ ही हर घर पर नल कनेक्शन भी कर दिया गया लेकिन अभी तक चालू नहीं हुआ है जिसे ग्रानूलों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ता है पूरा मामला बहर का है और जहां पर दूर दरा से पानी लाने को लोग जो हैं वो काफी मजबूर हैं और साथी कई घंटों तक पानी के लिए खड़ा भी रहना पड़ता है क्योंकि काफी दूर दूर से लोग यहां पर पानी भरने के लिए आते हैं तंकी के लिए बूर कराने के लिए हम लोग आगवती भी कराएं तो चार्ठ बूर bet हुए हैं बाकी बूर खुदाए नहीं है और पलस बाकी बूर नही कोडाने के कराण भी हम एक सी-से क्यासी में फोन लगाए तो बोले किसी तरह के कोई अगजेसण भी नहीं लिया गया और इदार के मतलब जो कारे करता है वो भी ध्यान ले दिये प्सक्राइक्ष लीला भैरु सिंह अट्रिया सहीत जिल्या पंचाइत और जन्पर पंचाइत के अध्याक्ष और जन्पर सिद्र से मर्जूद रहे बैठक में जिले में हो रहे विकास कारियों के समिक्षा के पैंटिंग कारियों को जल्द निप्टाने हितू अधिकारियों को जिशा निर्देश दिये गए और वही पिछली हुई बैठक की कारवाही पद भी चर्चा की गए और आपको बता दे कि इस दोरान जिला पंचायत देवास की सदारन सभा की बैठक लंबे समय से नहीं हुई और इस वज़े से दोनों ही दलों के समर्थित जिला पंचायत सदस नराज दिखे और उनका कहना है कि सदारन सभा की बैठक नहीं होने से वो गाउं के विकास समंदी विश्यों पर चर्चा नहीं कर पा रहे हैं और नहीं अधिकारी उन्हें कार्यों का लेखा जोखा भी बता रहे हैं आपको बताते कि देवास में जिला पंचायत सदाराण सभा की बैठक का आयुजन किया गया और यह जो बैठक है वो पंचायत सभागार में दो बज़े तक हुए जहां पर बैठक में जिला पंचायत अध्यक्ष, लीला भैरु सिंग, अट्रिया सहीत जिला पंचायत और जनपत पंचायत के सद अध्यक्ष और जनपत सद से भी मौजूद रहे और साथ ही आपको बताते चले कि बैठक में जिले में हो रहे है विकासकारियों की समिक्षवा के पैंडिंग कार्यों को जल्द निप्टाने हितू अधिकारियों को भी दिशा निर्देश दिये गए और पिछली हुई बैठक की कारवाही पर भी चर्चा की गई इस दोरान जिला पंचायत दिवास की सदारन सभा की बैठक लंबे समय से नहीं हुई इस वज़े से दोनों ही दलों को समर्थित जिला पंचायत सदा से नराज दिखे उनका कहना है कि सद्धारन सभा की बैठक नहीं होने से वो गाउं की विकास समंधी विश्यों पर चर्चा नहीं कर पा रहे है और नहीं अधिकारी उन्हें कारियों का लेखा जोखा बता रहे हैं आपको बता दे कि पूरी खबर दिवास से है जहां पर जिला पंचायत समय सीमा बैठक का समापन हो चुका है और साथ ही अध्यक्ष ने कई समस्याओं को सुना है अधिकारीयों को भी दिशनिर्देश दिये गए हैं जिला पंचायत सधरन सभा की बैठक मंगलवार दोपहर दो बज़े से जिला पंचायत सभागार में हुई और बैटक में जिला पंचायत, अध्यक्ष, लीला, भैरू सिंग अटारिया सहित जिला पंचायत और जन्पत पंचायत के अध्यक्ष, जन्पत के साथ में सदस्यु भी काफी लोग मौजूद रहे, आप तस्वीरे भी देख सकते हैं जो जिला पंचायत देवास की हैं पर पैंडिंग कार्यों को जल्द निप्टाने हितू अधिकारियों को दिशा निर्देश भी दिये गए लोगों ने अपने समस्याइं भी रखी और पिछली हुई बैठक के कारवाही पर भी चर्चा हुई जो पहले एक मीटिंग हो चुकी है उस पर भी चर्चा की गई और उनकी समस्याओं को सुना गया कि क्या है कि काफी समय के बाद आज जिला पंचायत में आना हुआ है बेठक जिला पंचायत में काफी समय के बाद रखे गई है क्योंकि इसके पहले विदान सभा चुनाओं आ गये थे विदान सभा चुनाओं के बाद जैसे ही आये हैं तो ब लेकिन अगर अधियर्ष किसी जरे नाराज है तो यह उनका पस्टल मेंटर में इस पर कुछ टिपपनी करना नहीं चाहिए लेकिन इस होगा है कि जब भी जन प्रतिनी ते कि कोई भी मेटिंग हो चाहिए जिला पन चाहिए आन या कोई वेटेंग हो तो सभी अधिकारों को य बता दे कि महश्वर हर बार के तरह इस साल वी संस्ता के तरफ से व्रद्धाश्रम में सम्मानीनी अधिती गजराज यादव, सुरेश अख्रवाल, नरेंद शिर्वास्तव और महश चंद्रीवाल के साथ में मनाया गया कारकम की शुरवात अधितियों ने भारत रतन पूर्व प्रधान मंत्री अटल विहारी वाजपे के चित्र पर मालयारपन करकर की है मालयारपन के पस्चात अधितियों का भगवा पटका से सुवागत किया गया स्वागत के बाद में अतितियों ने महामना पंडित अटल विहारी वाजपई की पर अपने विचार भी वेक्त किये और अतिती संबोधन के पस्चात अतितियों और संस्ता के सदस्यों ने व्रधर जनों को गरम कपड़े वित्रुत किये और इसके साथ ही संस्ता सदस्य बाड़े ने अगामी 22 जनवरी को होने वाली आयोध्या प्रायाण प्रतिस्टा की उपलक्ष में नगर में संसा की तरब से होने वाले कारिक्रम की जुआनकारी भी शेयर की है अपने जीवन का चंचन और अपने उसका पलपल राष्ट हित के लिए समर्पित कर दिया हो इस तियक्या अहुती में अपना सब कुछ निशार कर दिया हो एसे परमसद्य अटल भीहर जीर्वाजपई के चर्णों में नमन करते वे स्वस्तारान संपर्ग संपर्ग को बधाई और सुक्तांगा देते वे धन्यवाद देता हूं उन्होंने आज मुझे हैं बुला कर बोलने का उस्वतान के जाहिन के बारत माता की आज हमारे विशे प्रभात में अलग जगाती यह वेदों की वाणी है गंगा यमना सरस्वती और यह निवा का पानी है काशी मेश्यों मत्रा काना और अवध में राम यहां धर्म धजा लेहराते दिखते हमको चारों धाम यहां तुलसी सूर कबीर यहां पर और मिले दुरू नानक है स्वामी विवेका लंद आज भी युवा ओके नायक है अन्य खिलाने वाले हमको अन्य दाता किसान मिले सरहत की रक्षा करते हैं हमको वीर जवान मिले तो वहीं उजल में नयसाल को लेकर बड़ी संख्या में दर्शनार्ती बाबा महाकालेश्वर के दर्शन करने आ रहे है और ऐसे में चोर और जेब कत्रों का तंत्र भी सक्री हो गया है इसी क्रम में भुपाल से आए एक शुरधालू का पर्स जेब कत्रों निकाल लिया जिसकी सूचना महाकाल इश्वर मंदिर सम्मिति को दी गई CCTV की मदद से एक चोर को भी पकड़ लिया गया जिसके पास से फर्यादी का पर्स और 18,400 रुपए बरामत किये गये इसके बाद चोर को महाकाल थाने लेकर गया जाया गया और साथी पुलस से मामला दर्श को रागरी कारवाही में भी जुट गई है पुरा मामला उज्जेन का है जहांपर लोगों को काफी परिशानीयों का सामना करना पढ़ रहा है और साथी महाकाल मंदिर में चोर जो हैं वो काफी सकरी हो गए है महाकाल और महाकालैश्वर के दर्शन करने आने वाले शुदालू के और दर्शनातियों पार ऐसे में जेब कत्रे तंत्र भी काफी सक्री हो गए हैं आपको बता दें कि भुपाल से आए एक शृधालू का पर्स जो है वो जेब कत्रों ने निकाल लिया जिसकी सूचना महाकालेश्वर मंदिर समिती को दी गई CCTV की मदद से एक चौर को पकड़ा गया जिसके पास से 18,400 रुपे बरामत किये गए हैं आप तस्वीरे भी देख सकते हैं जहाँ पर पुलिस जो है वो फर्यादी का पर्स और 18,400 रुपे बरामत किया है और इसके बाद में चोर को महाकाल ठानी लाया किया फुलिस में मामला दर्शकर आकी कारवाही में जोड़ कई है पूरा मामला उज्जैन का है जहाँ पर दूर दराज से लोग यहाँ पर मंदिर में दर्शन करने के लिए पहुशते हैं और इसी दोरान जेब कत्रे और साथी जो चोर होते हैं वो काफी सक्री हो गए हैं चोरी की घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं अनलने मामला रहा कि आपको बतारें कि इस समय महाकालेश्वर में काफी भीढ भी उमड पड़ी हैं और दर्शन करने के लिए आ recurring कि में काफी संख्या में जो लोग है वो दर्शन का पर्स जेब पत्रों ने निकाल लिया जिसकी सूशना महाकाल श्वर मंदिर समिती को दी गई सीसीडीवी की मदद से चोड को पकड़ा गया है और इसके बाद में जेब कत्रेसिक के पास से पर्यादी का पर्स और 18,400 रुपए भी बडामत कर लिये गए हैं और पूरा मामला महाकाल थाने में दर्च किया गया और पुलिस पूरे मामने की जार्ज कर रही है महाकाल मंदिर में एक जेब कत्रा जो चोरी कर रहा था उसके जेब से कुछ कैश पाया गया तो जिस वेक्ति का कैश इसने पाकेट मारा था उस लड़के के जेब से निकला है कैश और CCTV के मांट है इसके पॉकेट से अठारा जार को 400 रुपए कुछ है तो यह कैश और इस लड़के को माकल थाने पर दिया यह फ्रकाबाद यूपी का रहने वाला है श्रिवास्तों इसका नाम है वासु श्रिवास्तों इसके साथ एक लड़का और था वो इसको छोड़के और भाग सब्सक्राइब करने पर्स निकाला है और यात्री का पर्स भी मिला है और उसको तुरंत कारवाई के लिए माकल थाने बेच जया गया अरोपी अपने अपको तर प्रदिस का बता रहा है और नाक चंद्रेश्वर मंदिर का निरिक्षण किया यहां पर मजबूती को लेकर बारिकी से जाच की गई और इसके साथ एक रिपॉर्ट को भी तयार किया गया इस रिपॉर्ट पर सामिक्षा होगी उसके बाद में फाइनल रिपॉर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश की ज लिए भारती पूरातत्व सरक्षण की आर सदस टीम उज्जयन पहुची है आप तस्वीरे भी देख सकते हैं तस्वीरे उज्जयन की हैं जहां पर पूजा अर्शना की जा रही है और इसी को लेकर शिवलिंग छरण को रोखने के लिए एसाई भारती पूरातत्व सरक्ष पूरात्वर की आज टीम उज्जयन पहुची और जहां पर टीम ने महाकाल शिवलिंग महाकाल मंदिर का गर्भ ग्रे मंदिर के सिर्श भाग परिस्तित ओकारशवर मंदिर नाग चंद्रेशवर मंदिर का निरिक्षण किया क्योंकि लगातार देखने को आ रहा है कि शिव महाकाल मंदिर का गर्भ ग्रे मंदिर के सिर्श भाग परिस्तित ओकारशवर मंदिर नाग चंद्रेशवर मंदिर का निरिक्षण किया गया और यहां पर मजबूती को लेकर बारीकी से भी जाच की जा रही है इसके साथ एक रिपॉर्ट को भी तयार किया गया, इस रिपॉर्ट पर समिक्षा होगी और उसके बाद फाइनल रिपॉर्ट सुप्रीम कोट में पेश की जाएगी तो बढ़ते हैं आगे आपको वजारे कि उम्रिया चुले में उम्रिया से श्रहडोल रास्टी सडक मार्ग NH43 पर निर्मार कारी कर रही है TBCL कंपनी के मनमाने रवय से लोगों को अपनी जान से हाथ भी धोना पड़ रहा सडक का निर्मार कार कर रही कंपनी के दुआरा सडक निर्मार कार किया जारा जिससे नेमा अनुसार नगर के अंदर की जो भी पुरानी सडके हैं उसका रख रखाब सडक निर्मार कार पूरा होने तक TBCL के दुआरा किया जाना है पर वे भी समय पर नहीं किया जा रहा वो भी जा रही है आपको बता दे कि पूरा मामला उम्रिया जुले के शहडोल रास्टी सडक मार्ग NH-43 निर्मार कारी कर रही है टीबी-सी-ल कंपनी के मनमाने रवया से लोगों को अपनी जान से भी हद्धूना पड़ रहा क्योंकि सडक का निर्मार कारी कर रही कंपनी के द्वारा सडक निर्मार किया जा रहा जिसमें नगर के अंदर जो पुरानी सडके है उसका रखा रखाव सडक निर्मार कारी पूर होने पर टी-बी-सी-ल के द्वारा किया जा रहा और वे भी समय पर नहीं किया जा रहा तस्वीर देख रहे हैं, तस्वीर अम्रिया की हैं, जहाँ पर सडक के निर्मार का कार जो है, रिपेरिंग का काम जो है वो लगातार किया जा रहा है, जिससे कंपणी जो है TBCL कंपनी, वो अपने मनमाने रवय के लेकर सुल्खियों में बनी हुई है, क्योंकि यहाँ पर लो किया जाना है पर वे समय पर नहीं किया जा रहा है। दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा हूँ और जो अंदर की सड़की अगर बात की जाए जो पुरानी सड़के हैं उनको भी रिपेरिंग का काम करना है लेकिन बहुत धीमी गती से चलना जिसकी वज़े से लोगों को आने जाने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है इसको लेकर ग्रामिलों ने इसकी जौनकारी पुलिस धाने में दी और परशू चिकित्सक विभाग के डॉक्टर को दी गए और जिस पर मौके पर पहुचे परशू चिकित्सक विभाग के डॉक्टर ने उक्त बेल का उपचार किया और वहीं मौके पर पहुचे पुलिस ने सिंग रॉली जुले के चितरंगी विधान सभा से विधायक राधा सिंग ने राजमंत्री के पद की शपत ली है उनके निज निवास चितरंगी बजाद में कारिकरताओं ने जश्ण मनाया साथी आपको बताते चुले के मद्परदेश के सियम मोहन यादव ने अपनी मंत्री मंदल का विसार भी किया है जिसमें सिंग रॉली जुले के चितरंगी विधान सभा से विधायक राधा सिंग को भी जगहें मिली है और पद एवन गोपनियता की शपत लेने के साथ ही राधा सिंग के निवास पर कारिकरताओं ने जश्ण मनाया और चौक चौरहों पर आतिश बाजी भी किये गए आप तस्विर देख रहे हैं जो कि सिंग रॉली की है और जहां पर राधा सिंग ने मंत्री पत की शपत ली है तो वहीं दूसरी और आपको बता रही कि चितरंगी विधान सभा से विधायक बनाया गया निवास बस्तान पर यहाँ पर जशन की तस्विर भी आप देख सकते हैं यहाँ पर जशन साफतोर पर दिखाई दे रहा है लोगों के चहरे पर खुशी नजर आ रही है क्योंकि राधा सिंग ने मंत्री पत के शपत ली है जिसको लेकर कारिकरता जो वहाँ पर लोग है वो उपस्ते थे वो अपने खुशी भी जाहिर कर रहे हैं आपको बतादे कि पूरा मामिया सिंग रॉली जुले के चितरंगी विधान सभा से विधायक राधा सिंग का है जहाँ पर राज मंत्री के पत पर शपत ली और उनके निज निवास चितरंगी बजार में कारिकरताओं ने जशन भी मना आप तस्वीरें देख सकते हैं तस्वीरें मदप्रदेश की हैं और साथ ही मदप्रदेश के मुख्य मंत्री मोहन यादव ने अपने मंत्री मंदल का विस्तार किया है और मंत्री मंदल के विस्तार में सिंग रॉली जुले के चितरंगी विधान सभा से विधायक राधा सिं में सर्व समत्ति सदस्य दौरा गौषणाला को संचारित करने का संकल्प लिया गया जिसमें गाइची तरह से विवस्ता भार पोशल्ट लाकर पूजनiesz किया गया बैठक में सदस्य दौरा यह निरने लिया की हर अमावस करें डिन सभी सर्व समत्ति सदस्यों को बैठक में आना है करकरम में ग्राम रामा बलोदा एहरीर खेड़ा पिपलिया धाबी कोकरी और साथियां सदस्द्वारा शपत दिलाया जिया कि सुहागपूर स्टेशन रोड स्टेट स्टेट बैंक की ब्रांच में अचानक से आग लग गई जिसके चलते घबरा कर बाहर की ओर लोग जो हैं वो भागने लगे मौके पर मौजूद लोगों ने आपको बताते कि नर्मदापूरम के सुहागपूर स्टेशन रोड स्टेट स्टेट बैंक की ब्रांच में अचानक से आग लग गई और जिसके चलते लोग घबरा कर बाहर की ओर भागने लगे मौके पर मौजूद लोगों ने बताया कि इस बै ब्रांच के जनरेटर में धुआ उठा और कुछी देर बाद उसने तेज आग पकड़ी घटा के सुचना दमकल विभाग को दी गई सुचना के बाद मौके पर पहुचे दमकल की गारियों ने आग पर काबू पाया है तस्वीर देख सकते हैं तस्वीर